नमस्कार मैं परशान्त ठाकूर MP24 नीज चेनल में आपका स्वागत है। यूं तो सिक्षक पूजनी और आदर्णी माने जाते हैं जो समाज को नई दिशा और नती के ओल ले जाने का रास्ता दिखा दे हैं। लेकिन आज हम बात करेंगी ऐसे सिक्षक की जो विद्याले के प्रमुक्त पर बैठ कर सिक्षक की छबी को खराब कर रहा है। आज हम बात कर रहे हैं जिलस शिविनी के 15-16 ग्रामुक्त जहां शास की उच्चता मात्मिक विद्याले में पदस्त प्राचार शिवराज से उम्रे द्वारा कुछ ऐसा व्यावहार या जा रहा है। ग्राम वास्यों को गब्बर सिंधिया जी हां या गब्बर से सिक्षक पूरे नगर में अबद्र व्यवहार और घर्ष्टाचारी के नाम से प्रसिद्ध हो चुका है। आप सुच रहे होंगे कि ऐसे सिक्षक के त्याला में अभी तक कैसे पदस्त है। आपको जानकारी देते लिए बड़ा हर्ष हो रहा है कि इन महाशाय से नगर की पूरी जंता बच्चे और स्टाफ की अन्शिक्षक इतने ज्यादा प्रताड़िव हैं कि उन्होंने उच्च इस तर तक इनकी लिखित शिकायद कर चुकी। शिकायद की इस प्रकाल की है कि प्रशार महदय रास की परण पर मदिरा पान करती है। साथी साथ कम प्रतिश्चत वाले बच्चों को प्रद्रेश दिलाने के नाम पर मोटी रकम बसूनते हैं। और बताया जाता है कि इन महाशाय गबबर सिंग्षक के द्वारा अन शिक्षक को और विध्यारत्यों के साथ अवत्र व्यवहाल दी किया जाता है। यदि कोई शिकायत करने की इक्षण जाहिद करता है, तो गबबर सिंग उने थंपी दे का शांत करा दोता है। बताया जाता है कि इन गबबर से शिक्षक की दिनी पहुँच है कि कलेक्टर सहाब और सीयम सहाब के इनकी सीधी पहुँच है। इनकी द्वारा जो है बच्चों के साथ में थोड़ा बहुत ज़्याद आभधरिवार किया गया। जांकर प्राप्त हुई मैंने इसकी जांच करवाई। जांच कराने के लिए उपर तक दिया। लेकिन मुझे आज तक कोई संतुष्टी प्राप्त ही नहीं कोई शिकात करता है हम पहुँचे। आए भी तो विभागी अधिकारियों को बुलाया जो प्राप्त हाब थे सास्की करने हार सेकंडरी स्कूल बरगाट के एक आश्टा के थे इन्होंने कुछ समझे नहीं आए हुआ हमको जबदस्ती वहाँ गया लिखा पड़ी चैप किया और कुछ नहीं किया। मुखमंतर जी शचार जीकायत किया मैं ने फेस्ट्री विध हैक से किया। जिनके फूरी सारे सिकायत कियों में लेकिन आज तक शंतुमष्टी पर ज्यान पहले में बोले थे कि हैं और में डार जी आसार ईन्या सब्सक्राइब दूसरी चीज की वहां पर इस्टाफ भी परेसान है इस्टाफ के लोगों को प्रताडित करना पटांग बोलना यह सब चीजों के मतलब कहना इसी मेरे पास कम्प्लेन आती रही है जैसे भोज उनुवर्सिटी यहां पर खुली थी फीस के ज्यादा पाइशे लेना सौ रूपिया टीसी के लेना और के नाम जो बच्चा पढ़ने अगर नहीं आता तो उससे दस रूपिया प्रती दिन के साफ से वसूल करना अधा यह सरा पिकर भी आते हैं क्या इसकुल में कभी उपन तो नहीं होते लेकिन अंदर से कुछ ल सविलियन होने वाला है और हम आपको सविलियन से रोग देंगे आपको सिक्षाई भाग में शामिल नहीं होने देंगे इसलिए मैं ने सर्फ उस समय में एफाई आर नहीं की किन्तु बाद में भी मुझे प्रताडित किया गया मैं यूनिक आईडी पाशवड बनवाने गई तो हम पता चला कि वहां पहले सी मेरे खिलाप उन्होंने सिकायट दे चुके थे कि मेरे कार्याले में ये बगर अनुमती के प्रवेद के जबकि मैं बगर अनुमती की नहीं गई ती सर्फ मैं फूचके गई थी और वहां उनके स्टाप वाले भी थे आपने कर रिपोट किय हमारे प्रिंसिपल द्वारा कहा गया है कि आप लोग सिवनी जाकर मेरे इच्छान रुकवा सकते हूं इसलिए हम लोग को भी जानाम लेकि किसी ने बता आओगा संदीब देश मुकाई के वो मेरा नाम लेकि चिला मुझे बुलार सीधे कालर पकड़ के मारना चालू कर दिये और मारा मा वहन की गाली भी देने लगा और मारा तो ऐसा मारा मेरे सरड भी फट गए टी सरड भी फट गई सब बचने मेरे बेटे के जो भी गलती है मैं माफी चाहता हूं पापा जी लोगों को कहा कि ठीक है कला जाएगा इसकुल फिर हम दूसरे दिन 13 फरवरी को जब इसकुल गए तो वो कहता ही मैं पौरों की आवकाद देखना चाहता हूं एक बार कितनी आवकाद है तो ऐसा कहा फिर पापा जी को इसकुल से भगा दिया उसके बाद थाने मे फाइर भी हुई उसके बाद हमारी हुई उसके बाद फिर वो मेरे पास में आए कि बोले बगेल जी आपने 11,000 रुपे दिये गया तो मैंने बोला हाँ जी मैंने तो दिया 11,000 तो उनके द्वारा फिर शिकायत की गई जन सुनवाई में कलेक्टर को हर जगे उनी ने शिकाय लिए पूले मेरे कज दान के लिए तो नई है अर बोले उससे क्या हो जाएका आपको बोले तो बोले फिर 22000 सब्सक्राइश भी अवआ इसलो में हम टग़े यहां पर हमाँ इसे दो पूर णके जरतर चुके हैं और इस स्कुल के प्रिंसिपल ऐसे स्कुम्री जिनका नाम बताया जा रहा है बहुती बिडमना की बात है कि इस सिक्षक ने इसकुल प्रांगण में पंद्रगास को जो की राश्टी पर्व कहला था इस देश का उसने यहां पर जवर्वपु से डांस पार्टी बुलवाया और डांस पार्टी वालों ताथ खुद ने शरापपी कर डांस भी किया ऐसा बताया जा रहा है और जनप्रितिनीजियों ने इसकी सिकायत भोपाल से लेके यहां के विधायक सांसाथ और HDM कलेक्टर से भी की लेकिन कुछ लोगों ने जाच किया और ठंडे बसने में डाल दिया ऐसा भी जानकारी में बताया जा रहा है इन लोगों कहना है अगर जाच नहीं की गई तो हम जनल नोलन करेंगे छेत की जनता मिलकर और चुनाव को भविश्कार करेंगे और इन्होंने हमें अभी बताया कि एक शिक्यासी में सिकायत करने के बाद भी वहां से कोई जवाब नहीं आया तो मेरा यह कहना है कि सरकार कुंकरन की नीज़ हो रही है कि हाँ के विदायक शांसत कुंकरन की नीज़ हो रहे हैं ये बड़ा सवाल है कैमरामेन धर्मेंत पुआर के साथ संजे कारे MP24 News बरगाट धर्मा